ये देखिए इस बुनाई को जब आप बनाना स्टार्ट करेंगे तो पहली सिलाई, जैसे आप बॉर्डर के बाद बनाना स्टार्ट करते हैं तो पहली सिलाई आपने इसमें उल्टी उल्टी बिननी है, सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से भी। चूँकि हमारा बिनाई ये उल्टी साइड, उल्टा ही बिन के बनेगा, इसलिए मैंने इसमें पहली सिलाई भी उल्टी बिनी है और सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से भी। और अब यहाँ पे हम इसमें अपने ऊन लगाएँगे, जो जिस, जितने कलर हमको ऊन में लगाने हैं। देखिए, इसमें जो हम बिनाई में ऊन यूज़ करेंगे तो जो यहाँ पे बनाएँगे डिज़ाइन डालने के लिए, उसमें मैंने ये ऊन जो है, जो भी जिसे डिज़ाइन डालेंगे, उसको मैंने डबल कर रखी है, ऐसे डबल कर रखी है। तो जितने भी कलर्स हमारे इसमें लगेंगे, यहाँ पे हम इसको गांठ लगा के इसमें अटैच कराएँगे। ये देखिए, सारे ऊन जिससे मैंने बुनाई बनानी, इसमें मैंने गांठ लगा ली। दो हमारे डबल येलो हो गया, डबल ग्रीन हो गया और डबल हमारा जिसमें बेस कलर मैंने मैजेंटा लगाया है, वो भी इसमें मैंने डबल लगाया है। अब इसके बाद यहाँ पे हम अब जब बिनाई स्टार्ट करेंगे तो इसको अपनी साइड उल्टा बिनना है। उल्टा बिनने के लिए हमारा हमेशा सिलाई का मुँह अपनी साइड पे रहता है ऐसे। तो सबसे पहले जो हमने डबल कलर लगाया हुआ येलो कलर, तो येलो कलर को ही से ही स्टार्ट करते हैं। तो इसको बिनेंगे तो ऐसे, जैसे नॉर्मल उल्टा बिनते हैं ऐसे बिना। फिर इस ऊन को मैंने ऐसे नीचे किया और ये ग्रीन ऊन पकड़ा और ग्रीन को ऐसे येलो के ऊपर से ऐसे निकाला। उसके बाद अब जो हमारा बेस कलर मैजेंटा चल रहा है उस, उससे भी हमारा बनेगा, तो उसको फिर ऐसे दो ऊन को पकड़ा और ऐसे बनाया, ऐसे। फिर वही रिपीट होगा। पहला कलर हमारा इसमें येलो है, येलो लगाया, फिर इसको नीचे किया, ये ग्रीन कलर लगाया, इसको नीचे किया और अब ये हमारा ये कलर जो है ये लगेगा। ऐसे ही ये हमको बिनाई की जो हमारी फर्स्ट रो है ये हमारी ऐसे ही पूरी रिपीट होते हुए जाएगी। बस इतना ध्यान रखना है, जो ऊन आपने लगाया उसको ऐसे हम नीचे कर देंगे, उसके बाद नेक्स्ट कलर को ऊपर से लगाएँगे ऐसे, फिर इसको नीचे किया, एक बार येलो बिनेंगे, एक बार ग्रीन बिनेंगे, और आप इसमें कोई भी कलर लगाना चाहिए उससे बिनिए। ये बिनाई आप सिंगल कलर से भी बना सकते हैं, मगर डबल कलर से बनाने पे ये जो इसमें बन के आता है, ये उभर के बनती है, तो देखने में बहुत सुंदर लगती है। तो ये हम अपनी इस साइड की फर्स्ट रो पूरी ऐसे ही इसको रिपीट करते हैं। ये ऐसे ही इसे पूरी रो हम इसको रिपीट करेंगे।
देखिए पूरी रो हमारी ये ऐसे कंप्लीट होके आई और ये ऐसे कंप्लीट हुई। ये पूरा ऊन हमारा इसमें ऐसे पूरा ऐठन सी आ गई है। इसको आप ऐसे ही रहने दीजिए और जब उल्टी सिलाई पे हम इसको आएँगे, उल्टी सिलाई बिनेंगे तो देखिए जो हमारा ऊन जिस कलर से, मतलब हमारा ग्रीन है तो इसको हम ग्रीन से ही बिनेंगे मगर सीधा बिनेंगे। और सीधा बिनने के लिए नॉर्मली हम जब भी सीधा बिनते हैं ऐसे नीचे से फंदा लेते हैं, मगर इसमें जब इस बिनाई में बिनेंगे तो इस फंदे को हम ऊपर से लेंगे, ऐसे लेंगे ऊपर से, ऐसे लिया, इस ऊन को नीचे किया, फिर येलो से स्टार्ट किया, चूँकि हमारा येलो फंदा है, येलो से फिर ऊपर से लिया, उतार दिया। जो ऊन, जो फंदा जिस कलर का है उसी कलर से बिनना है। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि ऊन को जब भी आप बिनेंगे तो ऊपर से ऐसे निकालेंगे, ऐसे। नॉर्मली सीधी सिलाई मैंने इसमें उल्टी भी नहीं है और जो उल्टी सिलाई है बिन रही हूँ उसको मैं सीधा बिन रही हूँ। इतना ध्यान रखना है आपको, उल्टी सिलाई सीधी बिननी है और सीधी सिलाई उल्टी। ऊन का तरीका वही है कि आप ऊन इसको ऊपर से निकालिए और जो भी बिनिए उसको ऐसे नीचे डाउन करने के बाद हमको ऊन ऊपर से निकालना है, ये ऐसे। और ये पूरी हमारी उल्टी साइड की बिनाई ऐसे ही कंप्लीट होगी, सीधा बिनते हुए जाएँगे पूरी सिलाई। ये देखिए ऐसे सीधा बिनते हुए पूरा इसको कंप्लीट करेंगे। चूंकि हमारे डबल ऊन इसमें लगा हुआ है इसलिए थोड़ा सा फंदा लेने में दिक्कत आ रही है, चूंकि मगर ये बनने पे बहुत ही सुंदर लगता है, मोटा सा थोड़ा सा दिखती है चोटी है। इस तरीके का डिजाइन मैंने पहले ही बताया है, मगर उसको पहले सिंगल ऊन से बना, बनाया है और अब मैं इसको डबल ऊन से बना रही हूँ, तो ये थोड़ा सा डिफरेंट लुक देता है बनने के बाद। तो ये रो पूरी हम उल्टी साइड की सीधी बिनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये हमारा ऐसे बिन के कंप्लीट हुआ, उल्टी सिलाई मैंने इसमें कंप्लीट करी। और अब जब हम सीधी सिलाई पे बिनेंगे तो फिर हमको ये कलर चलाना है जो हमारा बेस का कलर है, मगर अब इसको हम सिंगल धागे से बिनेंगे, सिंगल ऊन हमारा चलेगा, डबल नहीं चलेगा। तो राइट साइड हमारा ये सीधा बिना जाएगा इस बार ऐसे।
ये देखिए, ऐसे बस सिंगल पहले हम इसमें बिनाई पे जो एक हमने ये चोटी जैसा बनाया है, इसमें डबल ऊन से बिना हुआ है, मगर इसको हम सब सिंगल ऊन से ही बिनेंगे। जैसे नॉर्मल सीधा बिनते हैं, वैसा इसको सीधा बिनेंगे। सीधी साइड से सीधा और उल्टी साइड से भी ये हमारा सीधा बिना जाएगा। तो ये रोज सीधी और उल्टी दोनों कंप्लीट करते हैं। इतना ध्यान रखना है कि ये हमारा दोनों साइड से एज it is सीधा ही चलेगा, तभी हमारी यहाँ पे नीचे एक उल्टी धारी इसमें बन के आएगी। तो इसको आ, ये पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करते हैं। और उसके बाद जब फिर आप इसको मानो तीन बार बनाइए, दो बार बनाइए या सिंगल ही चलने दीजिए, ये आपकी मर्ज़ी पे डिपेंड करता है कि आप कैसा इसका लुक कितना कैसे पसंद करते हैं। तो इसी तरीके से ये हर बार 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 यही हमारा पैटर्न ऐसे ही रिपीट होगा। अगर आप इसको मैंने इसमें तीन बार जैसे बनाया हुआ है तो इसको मैंने तीन बार ऐसे ही रिपीट किया हुआ है। तो इसको ऐसे ही ऊपर तक बनाते हैं। बस इतना ध्यान रखना है कि आपके लिए सिलाई हमारी सीधी होगी और उल्टी सिलाई भी हमारी सीधी बनेगी। उसके बाद एज it is इसको रिपीट करना है। ये देखिए, इसमें हमारा पूरा ऐसे रो कंप्लीट हुआ। उल्टी साइड से इसको भी उल्टा बिना, सीधा बिना और सीधी साइड से भी सीधा बिना। तो यहाँ पे हमारी ये एक उल्टी रो दिखने लगी। इसके बाद अब जब हम यहाँ पे इस बिनाई को बनाएँगे तो जैसे फ़र्स्ट रो इसको बनाई थी एज it is बनाना है। पहले मैंने येलो फंदा बिना था तो ये डस्ट डबल से येलो बनाया, ऊन को नीचे किया, फिर मैंने ग्रीन से बनाया, ऐसे किया, और अब हमारा ये मैजेंटा कलर से बनेगा ऐसे। फिर वही रिपीट होगा। जैसे फ़र्स्ट रो रिपीट करिए एज it is हमको ये रिपीट करते हुए डिज़ाइन को बार बार ऐसे ही रिपीट करना है। ये ऐसे बार जैसे फ़र्स्ट रो बनाई थी एज it is यहीं से हमारा इसका आ, इसको रिपीट करना शुरू करते हैं तो हमारा ये बन के ऐसे आने लगता है। ये देखिए मैंने इसमें ऐसे पूरी तीन लाइनों में इसको कंप्लीट किया यानी कि एक दो तीन ऐसे तीन धारियाँ इसमें डाल के बनाई और इसका जब बनने के बाद फाइनल लुक ऐसे बन के आता है। तो आप इसको आ, किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए स्वेटर में डालिए बच्चों के ऐसे स्वेटर में नीचे भी डाल सकते हैं कैप में डाल सकते हैं किसी में भी डालिए बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो कैसा लगा हमें अपने कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए। Thank you.